Upsc master में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे भारत की संवैधानिक विकास यात्रा के भाग तेरह पर। इस वीडियो में हमारी चर्चा का विषय रहेगा भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947। इस वीडियो में हम ये जानेंगे अधिनियम को पारित किए जाने के कारण क्या थे, फिर हम ये देखेंगे इस अधिनियम के प्रमुख प्रावधान क्या थे और अंत में हम करेंगे इस अधिनियम का मूल्यांकन। चलिए आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले अधिनियम को पारित किए जाने के कारण क्या थे। मित्रों, सर्वविदित है कि द्वितीय विश्व युद्ध में ब्रिटेन की हालत खस्ता हो चुकी थी। ब्रिटेन अब भारत को गुलाम बनाए रखने में सक्षम नहीं था। ब्रिटेन इस बात को समझ चुका था कि भारत को अब लंबे समय तक गुलाम बनाकर नहीं रखा जा सकता है, इसलिए ब्रिटेन अब धीरे-धीरे भारत को स्वतंत्रता देने की दिशा में लगातार प्रयास कर रहा था। इसी संदर्भ में बहुत सारे प्रस्ताव ब्रिटिश सरकार द्वारा दिए गए थे और इनमें जो है एक प्रस्ताव जैसे वावेल योजना भी आई थी और इसके अलावा कैबिनेट मिशन भी आया था, जिसे कांग्रेस और मुस्लिम लीग ने अपने अपने कारणों से अस्वीकार कर दिया था। कैबिनेट मिशन की असफलता के पश्चात मोहम्मद अली जिन्ना द्वारा 16 अगस्त 1946 को प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस की घोषणा भी कर दी गई थी और इस घोषणा के पश्चात भारत में सांप्रदायिक दंगे काफ़ी बढ़ चुके थे। अब द्वितीय विश्व युद्ध के बाद ब्रिटेन की जो राजनीतिक स्थिति थी वो भी उथल-पुथल हो चुकी थी। अब जो है वहाँ एक नए प्रधानमंत्री चुनकर आए थे जिनका नाम था एटली। एटली ने फरवरी 1947 में दो महत्वपूर्ण घोषणाएं की थी। सबसे पहली घोषणा थी जून 1948 तक भारत को स्वतंत्र कर दिया जाएगा। इसके अलावा दूसरी घोषणा थी कि भारत की समस्या के समाधान के लिए माउंटबेटन को वायसराय बनाकर भारत भेजा जाएगा। अब इसी घोषणा के तहत माउंटबेटन भारत के वायसराय बनकर आए और यहाँ आकर इन्होंने देखा कि भारत में सांप्रदायिक दंगे काफ़ी बढ़ चुके हैं। तो तत्कालीन स्थिति के समाधान के लिए एक समिति का गठन किया गया जिसके जो अध्यक्ष थे वो होस्टिंग इसमें थे। ये उस दौरान दिल्ली में गवर्नर हुआ करते थे। इसके सदस्य जॉर्ज एबल और स्वयं माउंटबेटन भी थे। इस समिति ने समस्या का समाधान निकाला कि प्रांतीय आधार पर स्वतंत्रता प्रदान कर दी जाएगी और सभी जो रजवाड़े हैं, जो प्रांत हैं, वो स्वतंत्र होंगे और भारत में जो ये समस्या चल रही है, ये जो दंगे भड़क रहे हैं, इनका समाधान किया जा सकेगा। इसका किसी भी दल ने समर्थन नहीं किया और इसका विरोध करते हुए जवाहरलाल नेहरू ने यह कहा कि इससे भारत के टुकड़े हो जाएंगे और भारत की स्थिति बाल्कन देशों जैसी हो जाएगी। इसलिए इसी प्लान को जो है बाल्कन प्लान या डिक्की बर्ड प्लान भी कहा जाता है। अब माउंटबेटन ने बारी बारी से भारत के राजनीतिक दलों से वार्तालाप की और इन राजनीतिक दलों से वार्तालाप करके पुनः एक योजना प्रस्तुत की 3 जून 1947 को। इसलिए इस योजना को 3 जून योजना, चूंकि माउंटबेटन ने प्रस्तुत की, इसलिए इसे माउंटबेटन योजना के नाम से जाना जाता है। इस योजना के जो प्रोविजंस थे वो क्या थे? इन्होंने सुझाव दिया कि देखिए दंगे बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं और समस्या का समाधान केवल यही है कि भारत का विभाजन कर दिया जाए। तो सबसे पहला इसका प्रस्ताव था कि स्वतंत्रता से पूर्व भारत का विभाजन कर दिया जाएगा। नेक्स्ट, पंजाब और बंगाल में हिंदू मुस्लिम बहुसंख्यक जिले के प्रांतीय विधानसभा के सदस्यों की अलग-अलग बैठक बुलाई जाएगी और यदि उनमें से कोई भी पक्ष यह चाहता है कि प्रांत का विभाजन होना चाहिए तो विभाजन कर दिया जाएगा। और स्वयं सिंध को भी अपना निर्णय लेने का अधिकार होगा कि वह भारत के साथ जाना चाहता है अथवा पाकिस्तान के। इसके अलावा उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत व असम के सिलहट जिले में भी जनमत संग्रह कराया जाएगा और यह जाना जाएगा कि वह भारत के साथ रहना चाहते हैं अथवा पाकिस्तान के। इसके अलावा यह प्रोविज़न किया गया कि जो दो देश इस उपमहाद्वीप में अस्तित्व में आएंगे, यदि किसी संदर्भ में सीमाओं के मामले में कोई विवाद होता है तो उस गतिरोध की स्थिति में एक सीमा आयोग का भी गठन किया जाएगा। इसके अलावा इस योजना में कांग्रेस की जो मांग थी कि भारत की एकता को बनाए रखा जाए, तो उसी मांग को ध्यान में रखते हुए भी कुछ प्रावधान किए गए। जैसे ये पहला प्रावधान किया गया, भारतीय रजवाड़ों को स्वतंत्र रहने का विकल्प नहीं दिया जाएगा, उन्हें या तो भारत के साथ शामिल होना पड़ेगा या पाकिस्तान के। इसके अलावा बंगाल को स्वतंत्र नहीं रखा जाएगा। देखिए, माउंटबेटन अपनी इस योजना को जो है लेकर ब्रिटेन गए और 4 जुलाई 1948 47 को इन्होंने यह योजना ब्रिटिश संसद में पेश की, जिसे वहाँ की संसद द्वारा 18 जुलाई, इंपॉर्टेंट डेट है, पेपर में आती है, 18 जुलाई 1947 को स्वीकृति प्रदान कर दी गई। और जब इस योजना को स्वीकृति प्रदान हो गई तो यही योजना भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947 के नाम से जानी गई। इस योजना के या इस सॉरी इस अधिनियम के प्रमुख प्रावधान इस प्रकार हैं। देखिए, सबसे पहला, स्वतंत्रता से पूर्व भारत का विभाजन किया जाएगा, अर्थात स्वतंत्रता से पूर्व जो है, जो भारतीय उपमहाद्वीप है वो दो डोमिनेंट स्टेट में बटेगा। पहला डोमिनेंट स्टेट होगा भारत, दूसरा डोमिनेंट स्टेट होगा पाकिस्तान। डोमिनेंट स्टेट जो है एक अधिराज्य का दर्जा है। उसमें जैसे मान लीजिए आप एग्जांपल देखिए, यूनाइटेड किंगडम का भारत पर शासन था, तो रक्षा, विदेश और संचार, रक्षा, विदेश और संचार, ये तीन मामले यदि देखें यूनाइटेड किंगडम और शेष मामलों की देखरेख करे भारत, तो इस कंडीशन को कहा जाता है डोमिनेंट स्टेट। नेक्स्ट, बंगाल व पंजाब का विभाजन कर दिया जाएगा। नेक्स्ट, सिंध प्रांत की असेंबली को किसी भी देश के साथ शामिल होने का अधिकार होगा।
नेक्स्ट देखिए, उन समस्त संधियों की समाप्ति की जाएगी, वे अनुबंध रद्द समझे जाएंगे जो महामहिम की सरकार तथा भारतीय नरेशों के मध्य हुए हैं। साथ ही शाही उपाधि से भारत का सम्राट शब्द समाप्त कर दिया जाएगा। इसके अलावा ब्रिटिश क्राउन अब दोनों डोमिनियन स्टेट के लिए कानून का निर्माण नहीं कर सकेगी। इसके अलावा सुरक्षा दलों को भी दोनों देशों में बांट दिया जाएगा। साथ ही यह प्रावधान किया गया कि ये जो डोमिनियन स्टेट है जब अपने लिए संविधान का निर्माण कर लेंगे तो संविधान प्रभावी होने के साथ यह अधिनियम स्वतः ही निष्क्रिय माना जाएगा। देखिए, इस संबंध में जो भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ पंचानवे है वो भी यही कहता है कि संविधान प्रभावी होने के पश्चात जो उन्नीस सौ सैंतालीस का भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम है वह स्वतः ही निष्क्रिय माना जाएगा। देखिए, ये भी प्रावधान किया गया कि संविधान सभा द्वारा जब तक नया संविधान बनाकर तैयार नहीं किया जाता तब तक 1935 के भारतीय शासन अधिनियम द्वारा ही शासन किया जाएगा। इसके अलावा प्रावधान किया गया देसी रियासतों पर ब्रिटेन की सर्वोपरिता का अंत कर दिया जाएगा और उनको भारत या पाकिस्तान किसी भी अधिराज्य में सम्मिलित होने का या फिर भावी संबंधों को निश्चय करने की स्वतंत्रता प्रदान करने का अधिकार होगा। अर्थात ये कहा गया कि जो देसी रजवाड़े हैं या तो वो भारत के साथ शामिल हो सकेंगे या वे पाकिस्तान के साथ शामिल होंगे हो सकेंगे, या यदि उन्हें स्वतंत्र रहना है तो वो स्वतंत्र भी रह सकेंगे। यही जो है इस अधिनियम के मुख्य प्रावधान थे। अब इस अधिनियम के तहत जो है चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को माउंटबेटन कराची पहुंचे और कराची में जो मोहम्मद अली जिन्ना थे, मोहम्मद अली जिन्ना को सत्ता का हस्तांतरण किया और जिसके चलते मोहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान के प्रथम गवर्नर जनरल बने और इन्हीं के जो राजनीतिक शिष्य थे लियाकत अली, उन्हें जो है पाकिस्तान का पहला प्रधान पहला प्रधानमंत्री बनाया गया। और इसी अधिनियम के चलते 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को माउंटबेटन दिल्ली पहुंचे और नेहरू को भारत की सत्ता का हस्तांतरण किया, जिसके चलते जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रथम प्रधानमंत्री बने और नेहरू माउंटबेटन के कार्यों से इतना प्रसन्न हुए कि उन्हें जो है स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल बना दिया गया। देखिए, जून 1948 तक की जो इटली की घोषणा थी, यहाँ तक ही माउंटबेटन आए थे। जब जून 1948 में सेवानिवृत्त हो गए तत्पश्चात सी राजगोपालाचारी को भारत का गवर्नर जनरल बनाया गया। चूँकि जब संविधान लागू हो गया, 26 जनवरी 1950 को पूर्णतः लागू कर दिया गया, तो संविधान में राष्ट्रपति शब्द था और भारत जो है गणतंत्र बन चुका था, तो इसी के साथ ये जो पद था ये समाप्त हो गया। चलिए आइए शुरू करते हैं इस अधिनियम का मूल्यांकन। देखिए, सबसे पहले अब तक भारतीय उपमहाद्वीप गुलाम हुआ करता था, साम्राज्यवाद के बयार थी, तो इस अधिनियम को पारित होने के पश्चात देखा गया कि भारतीय उपमहाद्वीप में साम्राज्यवाद युग का अंत हो गया। और इसका सुखद पहलू तो ये हुआ कि हम स्वतंत्र हुए, दो देश बने, भारत बना, पाकिस्तान बना। ये परंतु इसकी दुखद स्थिति क्या है कि विभाजन की की ये जो स्थिति पैदा हुई इस महाद्वीप में आज भी बड़ी समस्या बनी हुई है। और आप देखिए भारत और पाकिस्तान जन्मजात शत्रु बन गए, मतलब कुछ भी हो सकता है, भारत पाकिस्तान में कभी भी मित्रता कायम नहीं हो सकती है। देखिए इसका दूसरा जो है, ऐसा माना जाता है कि भारत का जो विभाजन था वो धार्मिक ना होकर राजनीतिक था, क्योंकि यदि धार्मिक होता तो सभी मुस्लिम वो पाकिस्तान में होते। आज स्थिति ऐसी है कि कुछ हिंदू पाकिस्तान में भी हैं और कुछ मुस्लिम भारत में भी निवास करते हैं। देखिए इसके अलावा विभाजन की योजना जो है, ये इस योजना में दूरदर्शिता का बिल्कुल अभाव था। यह योजना दूरगामी परिणामों को ध्यान में रखकर नहीं बनाई गई थी और यह नहीं सोचा गया था योजना बनाते समय कि जो विभाजन के पश्चात जो समस्याएं उत्पन्न होंगी उन समस्याओं को कैसे हल किया जाएगा। इसके अलावा जो सीमाओं का जो क्लेरिफिकेशन होना था, क्लेरिफिकेशन के लिए जो आयोग गठित होना था वो भी बहुत देरी उसमें की गई। 12 अगस्त उन्नीस को ही निर्णय लिया जा चुका था, जो सीमाएं थी क्या थी क्लियर हो चुकी थी, परंतु माउंटबेटन ने इसको टाले रखा क्योंकि सरकार ये चाहती थी कि जो इसकी जो मतलब विपरीत प्रभाव पड़ेगा उसकी जिम्मेदारी हमें ना लेनी पड़े, तो इसलिए इसे जो है 15 अगस्त उन्नीस को सार्वजनिक करने का निर्णय लिया गया। साथ ही माउंटबेटन ये मान के चल रहे थे कि भारत और पाकिस्तान दोनों के गवर्नर जनरल माउंटबेटन ही बनेंगे, परंतु उनकी ये सोच जो है कारगर नहीं साबित हो सकी। इधर जो है पाकिस्तान में मोहम्मद अली जिन्ना स्वयं गवर्नर जनरल का पद धारण करने के लिए बिल्कुल तैयार बैठे हुए थे। मित्रों, जब भारत स्वतंत्र हुआ तो जवाहरलाल नेहरू जब प्रधानमंत्री बने तो उन्होंने लाल किले से एक भाषण दिया था जिसे किस्मत के साथ वादा के नाम से जाना जाता है। इसमें इन्होंने हमारे संघर्ष को गिना था, जो राष्ट्रीय आंदोलन के नेता थे, और आगामी भारत को कहाँ तक जाना है, इन सारी चीज़ों पर चर्चा की थी। जय जवान जय किसान, जय हिंद जय भारत, महाशक्ति भारत। मित्रों, आगामी हमारा टॉपिक रहेगा कि ये जो 1947 तक जितने भी एक्ट आए हैं इन पर एक एमसीक्यू की वीडियो बनाई जाएगी और मुझे आशा है कि आगामी जो भी आपका पीटी रहेगा, चाहे वो यूपीएससी का हो या किसी स्टेट पीएससी का हो, वो सारे के सारे क्वेश्चन उसमें डिस्कस कर दिए जाएंगे। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो कृपया करके चैनल सब्सक्राइब कीजिए। यदि किन्हीं कारणों से वीडियो अच्छा नहीं लगा तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। आगामी जो भी वीडियो होगी संबंधित समस्या का निराकरण सौ के सौ प्रतिशत कर दिया जाएगा। धन्यवाद।